हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है है ना, मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कॉम्पटन प्रभाव, Compton Effect को समझेंगे क्या होता है Compton Effect. हम लोग इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में Quantum Chemistry के एक एक टॉपिक को हम क्या करते जा रहे हैं, सीरीज वाइज कंप्लीट करते जा रहे हैं, है ना। तो आज का इससे भी पहले भी मैंने तीन चार वीडियो लेक्चर अपलोड कर दिया है, आप उसको भी देख सकते हैं, एक एक करके उसको भी समझेंगे। उसके बाद आज हम, आज का हमारा जो मेन है टॉपिक है वो है कॉम्पटन प्रभाव। इसमें हम पूरा डिटेल में समझेंगे कॉम्पटन प्रभाव होता क्या है, उसके डिटेलिंग में देखेंगे, है ना, डायग्रामेटिक फॉर्म में भी देखेंगे और अलग-अलग केस को भी देखने वाले हैं। दो तीन केसेस होते हैं जो थीटा के बेस पे, उसको हम डिटेल में समझ लेंगे। सबसे पहले समझते हैं Compton Effect होता क्या चीज़ है। तो Compton Effect को समझने के लिए हमें एक डायग्राम बनाना है, उसको मैं नॉर्मली बनाया तो मान लेते हैं यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन है ये। तो यहाँ से एक रेडिएशन आ रहा है, एक रेडिएशन जो आपतित रेडिएशन जिसको हम बोलेंगे, मान लीजिए रेडिएशन आ रहा है, है ना। तो ये रेडिएशन है हमारा, क्या है ये, आपतित। आपतित मतलब होता है आने वाला इंसिडेंट। तो आपतित यहाँ पे लिख देते हैं, एक मिनट, आपतित प्रकाश लिखेंगे इसको, आपतित। अभी हम इसमें इसको भी स्पेसिफाई कर देते हैं, एक्स किरण है ये, एक्स किरण है, ठीक है। समझा रहा हूँ अभी क्या होता है, देखो समझो पहले। उससे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में बहुत सारे अलग-अलग विकिरण रेडिएशन है ना, उसी में से एक होता है एक्सरे रेडिएशन। क्या होता है, एक्सरे रेडिएशन। तो उसी एक्सरे रेडिएशन पे ही कॉम्पटन ने क्या किया है, इस पूरे इफेक्ट को स्टडी किया है। इसलिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पर कि जो आने वाली रेडिएशन वो क्या है, इंसिडेंट, क्या कैसा रेडिएशन है, एक्सरे रेडिएशन है, ठीक है, जिसकी इस रेडिएशन की तरंग दैर्ध्य है लेमडा और इसका जो आवृत्ति है वो क्या है, म्यू है। तो याद रखना वेवलेंथ कितना है इसका, लेमडा है, और फ्रीक्वेंसी कितना है इसका, म्यू है, जो रेडिएशन आ रहा है इलेक्ट्रॉन पे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पे आने के बाद मान लो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर से यहाँ पे चला गया, मतलब ये रिलीज हो गया, और जो लाइट है, जो रेडिएशन आ रहा था, जो लाइट बच गया, वो कहाँ चला गया, इस एंगल से ऊपर की ओर चला गया। तो ये हमारा अगर लाइन खींच दें इसको स्ट्रेट लाइन, जिसमें ये जाना चाहिए था लाइट, है ना, जो इंसिडेंट लाइट है वो इस डायरेक्शन से आ रहा है, तो आने के बाद इलेक्ट्रॉन पे टकराया हो, इलेक्ट्रॉन पे टकराने के बाद इलेक्ट्रॉन का क्या क्या स्केटर्ड कर दिया, इलेक्ट्रॉन को वहाँ से हटा दिया, और रेडिएशन कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। ये एक्सपेरिमेंट इन्होंने देखा। तो ये एक एंगल के थ्रू गया है, जिस एंगल को हम बना लेते हैं थीटा एंगल के थ्रू, ठीक है। थीटा एंगल से क्या हुआ, वो रेडिएशन अपने जो स्ट्रेट लाइन उसका मेन पाथ तो ये वाला डायरेक्शन था ना, उससे क्या हुआ, वो आगे गया है, मतलब हटा है इस एंगल के साथ। तो इस रेडिएशन को लिख देते हैं हम लोग स्केटर्ड रेडिएशन लिखेंगे इंग्लिश में, स्केटर्ड एक्सरे रेडिएशन, ठीक है। एक्सरे रेडिएशन की बात करें या फिर हिंदी में अगर बोलेंगे तो प्रकीर्णित क्या है? प्रकीर्णित एक्सरे किरण, एक्सरे किरण। आगे समझ में अब? तो इसका अब देखो, पहले स्टार्टिंग में इसका वेवलेंथ कितना था, आ, आ रहा था तब लेमडा था, लेकिन अभी इसका चेंज हो गया होगा ना, क्योंकि इसने उसमें से कुछ एनर्जी को तो यूज कर दिया इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, तो अब इसका वेवलेंथ कितना हो गया है, लेमडा डैश हो गया मानेंगे, और फ्रीक्वेंसी क्या मानेंगे, म्यू डैश। तो ये आपको याद रखना है पहला पॉइंट, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो अब इसी को, इसी स्टडी को वो समझने के लिए अलग-अलग मेथड टर्म्स लगाते जाएंगे, उसी को हम समझेंगे क्या होता है कैसे होता है, ठीक है। सबसे पहले आप समझ लेते हैं 1932 में ए एच कॉम्पटन जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने प्रदर्शित किया, क्या प्रदर्शित किया, तो आपतित किरणों के फोटॉन। अब देखो जो भी रेडिएशन आ रहा है, एक्सरे किरणें आ रहे हैं, मैं पहले भी बोला था है ना, हमने प्लांक का क्वांटम जो नियम रूल्स पढ़े हैं सेकंड वीडियो लेक्चर में, उसमें मैंने बताया था कि कोई भी रेडिएशन अगर आ रहा है तो कैसा आता है, फोटॉन्स के फॉर्म में आता है। फोटॉन्स मतलब छोटे-छोटे ऊर्जा के बंडल्स के फॉर्म में आता है, ठीक है। तो क्लियर है, तो इसलिए लिखा आपतित किरणों के फोटॉन तत्वों के सतह पर उपस्थित इलेक्ट्रॉनों से जब टकराते हैं, जिसके फलस्वरूप, देखो इलेक्ट्रॉन से टकराया हो, जिसके फलस्वरूप जो प्रकीर्णित एक्स या फिर स्केटर जिसको बोल रहे हैं ना, एक्सरे किरणों के फोटॉन की ऊर्जा में कमी या फिर तरंग दैर्ध्य में वृद्धि हो जाती है। तो जो कॉम्पटन जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने पाया कि है ना, जो रेडिएशन आ रहा है, आपतित किरणें, जो इंसिडेंट रेडिएशन आ रहा है जिसमें फोटॉन है, है ना, फोटॉन जब क्या हो रहा है सतह पर टकरा रही है, किसी किसी भी तत्वों के सतह पर टकराती है ना, तो जो रेडिएशन जो आ रहा था उसकी एनर्जी अब कम हो गई है। सिंपल सी बात है ना, अगर कोई रेडिएशन आ रहा है, इलेक्ट्रॉन को उन्होंने स्कैटर्ड कर दिया, तो उसका एनर्जी तो उस रेडिएशन का कुछ एनर्जी तो इलेक्ट्रॉन को निकालने में यूज हो गया, तो अब जो बच गया वो बाहर जा रहा है, वो रेडिएशन बाहर जा रहा है, हमारा जो प्रकीर्णित रेडिएशन है, स्कैटर्ड रेडिएशन है, वो बाहर जाए तो उसका एनर्जी क्या हो गया, कम हो जाता है। अब एनर्जी कम होना, और मैं बता दूं कि वेव लेंथ और एनर्जी के बीच में रिलेशन होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल का। तो अगर एनर्जी ज़्यादा हो रहा है मतलब वेव लेंथ कम है, मतलब जो इंसिडेंट रेडिएशन पहले आ रहा है आपतित एक्स किरणें, उसमें एनर्जी ज़्यादा था उसका, तो इसका क्या होगा, इसका वेवलेंथ कम होगा। लेकिन जो रेडिएशन अब प्रकीर्णित रेडिएशन की बात करेंगे, ई डैश लिख देते हैं ना, इसका क्या होगा, इसका एनर्जी कम हो गया है, अब इसका एनर्जी कम हो गया ना, इलेक्ट्रॉन को निकालने में यूज हो गया तो एनर्जी उसका कम हो गया, जो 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 रेडिएशन बाहर जा रहा है इसका वेवलेंथ ज़्यादा हो जाएगा। समझ लेते हैं यहाँ पर देखो, आपतित प्रकाश है, इसका एनर्जी अभी क्या है, ज़्यादा है, तो इसका वेवलेंथ क्या होगा, कम होगा, क्योंकि मैंने पता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अब इस वाले केस में यहाँ पर देखो, इस वाले केस में जो प्रकीर्णित रेडिएशन है जो बाहर जा रहा है उसका एनर्जी क्या हो गया, कम हो गया पहले से, तो इसका वेवलेंथ क्या हो जाएगा, लेमडा डैश जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, इसमें ई डैश लिख देते हैं। तो लेमडा डैश ज़्यादा हो गया किससे, लेमडा से, मतलब तरंग दैर्ध्य। तो जो प्रकीर्णित रेडिएशन का तरंग दैर्ध्य है वो ज्यादा होगा किससे, प्रकीर्णित तरंग दैर्ध्य के, सॉरी आपतित एक्सरे किरणें से, ठीक। तो ये कहलाता है हमारा, क्या कहलाता है, यही हमारा Compton Effect कहलाता है। डेफिनेशन देख लेते हैं। किसी हल्के तत्वों की सतह पर अगर एक्सरे किरणों के आपतित होने के पश्चात जो प्रकीर्णित एक्सरे किरणों के तरंग दैर्ध्य में वृद्धि हो जाना, मैं बोला ना वृद्धि हो गया, ज्यादा हो गया, या उनकी ऊर्जा में कमी हो जाना, ई मैंने बताया कमी हो जाना ही क्या कहलाता है, कॉम्पटन प्रभाव कहलाता है। ये हमारा हो गया डायग्राम, मैंने इसको डायग्राम के फॉर्म बता दी, इसको आप इजिली क्लीन लिखेंगे अपने कॉपीज में, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे का डेफिनेशन को समझ लेते हैं। यदि देखो अब वही यहाँ पे बता रहे हैं, यदि आपतित एक्सरे किरणें की तरंग दैर्ध्य मैंने बताया लेमडा है, एवं प्रकीर्णित किरणों की तरंग दैर्घ्य क्या लेमडा डैश है मैंने बता दिया, तो दोनों में होने वाले परिवर्तन क्या होगा, लेमडा से लेमडा डैश। अब इसी को बोलते हैं कॉम्पटन विस्थापन, कॉम्पटन शिफ्ट कहते हैं इसी को, याद रखेंगे। कॉम्पटन विस्थापन या कॉम्पटन शिफ्ट क्या होता है, तो जो आने वाली रेडिएशन का तरंग दैर्ध्य और जो प्रकीर्णित, जो स्केटर्ड होने के बाद जो रेडिएशन निकला है ना, उसका तरंग दैर्ध्य के बीच का जो डिफरेंस है वही क्या कहलाता है आपका, कॉम्पटन विस्थापन कहलाता है। और देखो प्रकीर्णित होने वाली एक्सरे किरणें की ऊर्जा में कमी या कॉम्पटन विस्थापन, अब देखो जो लेमडा और लेमडा डैश है इसको हम क्या लिख सकते हैं, डेल्टा लेमडा लिख सकते हैं, याद रखना इसको, ठीक है। लेमडा और लेमडा डैश को हम क्या लिखेंगे, डेल्टा लेमडा, मतलब तरंग दैर्ध्य में चेंज ही है, डेल का मतलब ही क्या होता है, चेंज होता है ना, परिवर्तन होता है। तो तरंग दैर्ध्य में परिवर्तन तो हो रहा है ना हमारा, लेमडा और लेमडा डैश भी उसी को एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे अब आगे से, कॉम्पटन विस्थापन को डेल्टा लेमडा लिखेंगे, ठीक। तो किस पे डिपेंड करता है वो रहो, प्रकीर्णन कोण पर निर्भर करता है, मतलब थीटा के मान पर निर्भर करता है। इन्होंने साइंटिस्ट ने बताया कि जो विस्थापन हो रहा है ना, लेमडा और लेमडा डैश में जो भी परिवर्तन हो रहे हैं, तरंग दैर्ध्य में कम ज्यादा जो भी हो रहा है, ये किस पे डिपेंड करता है, तो उस थीटा के वैल्यू पे डिपेंड करता है। थीटा क्या आप देख रहे हो यहाँ पर, थीटा आपका प्रकीर्णन कोण है, है ना, स्केटर्ड एंगल है, ठीक। अब क्या बोला, तो कॉम्पटन प्रभाव ऊर्जा संरक्षण के नियम का पालन करता है, मतलब जितना ऊर्जा आ रहा है उतना ऊर्जा कहीं ना कहीं यूज होना चाहिए। तो आधा ऊर्जा तो इलेक्ट्रॉन को निकालने में यूज हो गई स्केटरिंग में उसका, अब बाकी ऊर्जा बच गया, तो ऊर्जा यहाँ पे ज्यादा कम नहीं हो रहा, टोटल जो यूनिवर्स का ऊर्जा वो सेम है, जितना आया है उतना ही है। तो ऊर्जा संरक्षण के नियम पे काम करता है। तो तरंग दैर्ध्य में होने वाले इस परिवर्तन या कॉम्पटन विस्थापन का मान निम्न समीकरण से दिया जा सकता है, बोला बताया उसने। तो एक इसने क्या किया, एक इक्वेशन दिया, उसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर। तो जो डेल्टा लेमडा की बात हम कर रहे हैं, कॉम्पटन विस्थापन, उसको बोला कि इस फार्मूला से कैलकुलेट कर सकते हो। तो H is equal to M C और ये है वन माइनस कॉस थीटा। तो उन्होंने क्या दिया, एक फार्मूला दिया जिसको हमें याद रखना है कॉम्पटन विस्थापन के लिए, है ना। किसने दिया, साइंटिस्ट जो कॉम्पटन है वो H upon M C one minus cos theta. तो एच आपको पता है क्या है, यहाँ पे देखो लिखा मैंने, प्लांक स्थिरांक है, एम क्या है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, सी क्या है इसमें, प्रकाश का वेग है, स्पीड ऑफ लाइट है, और थीटा क्या आपको पता है, प्रकीर्णन का कोण है। तो यहाँ पर ये हम तो नॉर्मल इसका क्या निकाल लिए, एक इक्वेशन निकाल लिए जिसने कॉम्पटन ने जो दिया है। अब इसी इक्वेशंस को आगे हमें अलग-अलग तीन कंडीशंस के लिए पुट करना है कि जो एंगल्स के बेस में, अभी हम उसको भी समझ लेंगे। तो देखो नीचे मैं और लिखा हूँ कॉम्पटन विस्थापन, जिसको डेल्टा लेमडा बोल रहे हैं, आपतित विकिरण। देखो अब यहाँ पे जो कलर दूसरा ले लेते हैं, यहाँ पे देखो डेल्टा लेमडा है वो किस किस पे डिपेंड कर रहा है, एच पे डिपेंड कर रहा है। एच क्या है हमारा प्लांक कांस्टेंट, ये तो खुद ही कांस्टेंट है, मतलब बाहर हो गया। सी क्या है, लाइट के वेग, प्रकाश के वेग पे डिपेंड कर रहा है। थर्ड क्या है, इलेक्ट्रॉन, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड कर रहा है, और थीटा पे डिपेंड कर रहा है, प्रकीर्णन कोण पे डिपेंड कर रहा है। लेकिन किस पे डिपेंड नहीं कर रहा, तत्व की प्रकृति पे डिपेंड नहीं कर रहा है कि हमारा तत्व जो है, मतलब जो भी हमने लिया है मेटल सरफेस जो भी, उसके नेचर पे डिपेंड नहीं कर रहा है ये, है ना। केवल किस पे कर रहा है, मेनली थीटा पे डिपेंड कर रहा है, जो कि है प्रकीर्णन कोण पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि आपका लाइट का स्पीड भी कांस्टेंट है, आपका एच प्लांक कांस्टेंट तो कांस्टेंट ऐसे भी है, और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कांस्टेंट है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास एक फिक्स है, उतना ही है, है ना। तो तीनों टर्म तो कांस्टेंट हो जा रहा है, सिर्फ बच क्या रहा है इसमें, थीटा बच रहा है, कॉस थीटा में थीटा बच रहा है। तो थीटा क्या है, प्रकीर्णन कोण है, स्केटर्ड एंगल है, सिर्फ उसी पे डिपेंड करता है आपका कॉम्पटन विस्थापन, कॉम्पटन शिफ्ट। हो गया क्लियर। तो ये पॉइंट को आप लिख लेंगे। अब हम उसी एंगल के बेस में तीन कंडीशंस देखेंगे, लिख देते हैं कंडीशंस या फिर शर्त बोलेंगे, है ना। कंडीशंस हो गए, हम तीन कंडीशंस देखेंगे या फिर इसको क्या बोलेंगे, केस स्टडीज देखते हैं। तीन केस स्टडीज यहाँ पर हमसे अभी देखने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में, ठीक। तो देखो पहले सबसे पहला क्या लिखा है, जब प्रकीर्णन कोण का मान शून्य हो, अर्थात प्रकीर्णित किरण आपतित किरण के समानांतर हो, तो समीकरण में theta is equal to zero रखना है। कौन सा अभी जो ऊपर में बताया मैंने, मान लेते हैं ये हमारा रेडिएशन जा रहा था, यहाँ पर हमारा इलेक्ट्रॉन है, और ये क्या हुआ, प्रकीर्णित हो ही ना, उसी में ही आगे बढ़ जाइए, है ना, समानांतर चले जाए, उसी के समानांतर क्या हो जाए, चले जाएगा। तो ये इनके बीच का एंगल जो मैं पहले मैंने क्या बनाया था, अगर देखें तो इस टाइप से अगर ऐसा कुछ है, है ना रेडिएशन, तब इसको मैंने थीटा बोला था। अब ये लाइन रेड वाला है ही नहीं, इसी में है, इसी के ऊपर चला गया है ना, तो क्या हो जाएगा, एंगल हमारा जीरो डिग्री हो जाएगा, तभी तो समानांतर लिखेंगे। तो अगर इसी के समानांतर चला जा रहा है तो हमारा एंगल कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस, तो जीरो सॉरी जीरो डिग्री है, सेल्सियस नहीं होगा, टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो जब प्रकीर्णन कोण का मान शून्य हो, थीटा का वैल्यू जीरो हो, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, बोल रहा है आपतित प्रकाश किरण के समानांतर हो जा रहा है, जो प्रकीर्णित किरणें हैं, स्केटर्ड रेडिएशन किसके समानांतर चला गया हो, जैसा आया था वैसे ही चला गया वो, तो तब के केस में क्या थीटा जीरो रख लेंगे। हमारे पास समीकरण क्या है जो हमने देखा ऊपर में, delta lambda is equal to H by M C है और वन माइनस कॉस थीटा है। तो यहाँ पर theta is equal to zero put करेंगे तो H is equal to M C one minus cos zero degree. तो मैं बता दूँ कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन, क्या होता है, कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू होता है वन। तो इस इक्वेशन में हम पुट कर देंगे, इस इक्वेशन में पुट करने के बाद क्या मिलेगा हमें, H upon M C one minus one. तो वन माइनस वन क्या होगा? ज़ीरो होगा। और ज़ीरो से अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ओवरऑल क्या मिलेगा हमें? ज़ीरो मिलेगा। तो डेल्टा लेमडा का मान क्या मिला? ज़ीरो मिला। आगे तो विस्थापन इसमें कुछ भी नहीं हो रहा है। अगर देखो विस्थापन अगर होता तो वो क्या होता? फैलता रेडिएशन, प्रकीर्णित होता रेडिएशन, लेकिन उसी एंगल में निकल गया, मतलब वो इसने इलेक्ट्रॉन को तो स्कैटरिंग किया ही नहीं, इलेक्ट्रॉन पे तो कुछ इफेक्ट हुआ ही नहीं है, बस रेडिएशन निकल गया है। तो कॉम्पटन जो शिफ्ट हम पढ़ रहे हैं ना, कॉम्पटन विस्थापन का वैल्यू ज़ीरो हो रहा है। यहाँ पे लिखा देखो, अर्थात प्रकीर्णित विकिरणों के तरंग दैर्ध्य में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर ऐसा कुछ कंडीशन होता है जिसमें रेडिएशन अपने ही रास्ते में समानांतर निकल जाए, मतलब पैरेलल, समानांतर को क्या बोलते हैं? पैरेलल। पैरेलल अगर निकल जाए रेडिएशन तो इसमें ये प्रूफ हो जाता है कि इसके तरंग दैर्ध्य में, इसके वेवलेंथ में, इसके एनर्जी में कोई डिफरेंस नहीं हो रहा है, क्योंकि वेवलेंथ में डिफरेंस नहीं आ रहा है, परिवर्तन नहीं हो रहा है, मतलब उसके ऊर्जा में भी कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। ठीक, तो ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन देख लेते हैं, जब प्रकीर्णन का कोण 90 डिग्री हो, मतलब ये रेडिएशन जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन इधर गया, लेकिन रेडिएशन पूरा 90 डिग्री में चला गया। ये हमारा क्या है? प्रकीर्णित रेडिएशन है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो ये इसके बीच मान लो होना चाहिए था, ये हमारा लाइन सीधा खींचेंगे ना, एंगल कितना है ये 90 डिग्री, तो रेडिएशन आया और 90 डिग्री में जाने पर उसी इक्वेशन में फिर से लिखते हैं, तो delta lambda is equal to क्या है, H by M C one minus cos theta है। थीटा की वैल्यू कितना रखेंगे, H by M C one minus cos ninety रखेंगे, है ना। अब मैं बता दूं कॉस 90 का वैल्यू कितना होता है, कॉस 90 का वैल्यू होता है आपका जीरो, तो जीरो पुट कर देते हैं, आगे का इधर लिख रहा हूँ मैं, तो एच अपान एम सी क्या लिखेंगे, वन माइनस कॉस 90 का वैल्यू जीरो, तो क्या निकला इसका value finally H upon M C निकला। तो एच अपान एम सी निकला, इसको वैल्यू का अगर हम पुट करेंगे, एच का value six point six two five ten to the power twenty seven erg second, क्या है अर्ग सेकेंड, और एम का वैल्यू आपको पता है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है nine point one zero nine one, deeply में अगर पूरा डिटेल में लिखेंगे तो twenty minus twenty eight gram into light का स्पीड का वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी ऑफ सॉरी लाइट का, लाइट का वेलोसिटी क्या होता है, तो थ्री इंटू प्रकाश का वेग three into ten to the power ten centimetre per second. तो जब हम इसको पूरा सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को, तो हमारे पास जो डेल्टा लेमडा है ना, ये क्या निकाल रहे हैं हम, डेल्टा लेमडा निकाल रहे हैं पूरा। तो डेल्टा लेमडा का वैल्यू जो एग्जैक्ट आ जाएगा zero point two four two angstrom, क्या आ जाएगा डेल्टा लेमडा का मान zero point two four two angstrom. इसका अर्थात आपतित किरण की लंबवत, देखो 90 डिग्री में है, मतलब इसको हम क्या बोलते हैं, लंबवत बोलते हैं ना। लंबवत दिशा में प्रकीर्णित होने वाले विकिरणों के डेल्टा ले, लेमडा का मान को ही क्या बोलते हैं, कॉम्पटन तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। तो जो लंबवत में जो आपको जो वेवलेंथ में जो चेंजेस होता है ना डेल्टा लेमडा, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को कॉम्पटन वेवलेंथ भी बोलते हैं, याद रखेंगे। क्या बोलते हैं, कॉम्पटन वेवलेंथ या फिर कॉम्पटन तरंग दैर्ध्य बोला जाता है। ये पॉइंट को भूलना नहीं है। अगर कॉम्पटन तरंग दैर्ध्य का वैल्यू कितना होता है बोला जाएगा तो आप 0.242 आर्मस्ट्रांग को लिखेंगे, है ना। इस पॉइंट को भूलना नहीं, इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेकंड क्या वाला केस, लंबवत वाला क्या है, इंपॉर्टेंट है। लंबवत को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, परपेंडिकुलर। क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर, ठीक, क्लियर है दूसरा केस। अब हम चलते हैं अपना थर्ड केस में। थर्ड केस में देख लेते हैं, जब प्रकीर्णन कोण का मान थीटा कितना 180 डिग्री हो, अर्थात प्रकीर्णित किरण की दिशा आपतित किरण के ठीक विपरीत दिशा में हो जाए। मतलब देखो ये हमारा रेडिएशन है, यहाँ गया, इलेक्ट्रॉन से टकराया और फिर इसी रेडिए इसी दिशा में विपरीत दिशा में सेम ना, इसके ऊपर में मैंने बना नहीं रहा हूँ, इसके ऊपर में ही क्या आ गया वो सेम इसी में फिर से वापस चले जाए विपरीत दिशा में, तब ये हमारा सीधा लाइन है, इसके बीच के एंगल निकालेंगे तो कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। तो सेम रखते हैं, delta lambda is equal to H upon H by M C one minus cos theta. तो क्या लिखेंगे, H M C one minus cos कितना लिखेंगे, 180 डिग्री। और कॉस 180 डिग्री का वैल्यू होता है माइनस वन, कितना होता है लिख देता हूँ यहाँ पे, कॉस 180 डिग्री का वैल्यू होता है माइनस वन। तो ये पॉइंट याद रखेंगे, ठीक। तो पुट कर देता हूँ यहाँ पे H upon M C one minus, ये भी माइनस वन, तो minus one minus one plus one, तो H upon M C is equal to one plus one. तो आगे क्या होगा, H upon M C into two. तो ओवरऑल क्या निकल गया, जो हमारा डेल्टा लेमडा है क्या निकला, two into H upon M C. तो ऊपर वाले मैंने इक्वेशन में भी एच अपान एम सी का वैल्यू निकाला है, है ना। देखो वहाँ पे लंबवत वाले में क्या निकाला है, एच अपान एम सी का तो वैल्यू निकाला है यहाँ पे। देखो इस वाले में एच अपान एम सी का वैल्यू हमारा कितना आया है, ये जो आया है value zero point two four two angstrom आया है, है ना। उसी को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो zero point two four two angstrom आया, तो कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट, अच्छा ज़ीरो पॉइंट, अच्छा ये वाला वैल्यू याद रखेंगे, रुक जाइए एक मिनट, है ना। इस वैल्यू को डेल्टा लेमडा का वैल्यू आएगा आपका zero point zero two four two, याद रखेंगे, ठीक है, मिस्टेक हो गया था। क्या आएगा zero point zero two four two याद रखेंगे, एक जीरो और है, ठीक। तो सेम इसमें भी फिर से लिख देते हैं इसको, तो इसमें क्या करेंगे, two into zero point zero two four two angstrom है, तो इसका वैल्यू टोटल क्या हो जाएगा, zero point zero four एट फोर आर्मस्ट्रांग आ जाएगा। ठीक है तो क्या लिखा देखो, इस, अब इसको देखो, इस स्थिति में डेल्टा लेमडा मतलब कॉम्पटन शिफ्ट का या फिर कॉम्पटन विस्थापन का मान कॉम्पटन तरंग दैर्ध्य से, मैं बोला ना लंबवत वाले को जो वेवलेंथ के जो वैल्यू आता है डेल्टा लेमडा, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्पटन वेवलेंथ बोलते हैं। यहाँ पे देखो कॉम्पटन वेवलेंथ बोलते हैं, इससे क्या होगा, ये दुगना होता है, मतलब टू टाइम्स होता है। तो देखिए रहे आप लोग टू टाइम्स हो रहा है, ठीक। तो ये हमारा रहा ओवरऑल, हम लोगों ने समझ लिया Compton Effect होता क्या है, है ना। Compton Effect साइंटिस्ट ने क्या एक्सपेरिमेंट किया है, एक्सरे किरणें को इलेक्ट्रॉन पे डाला, फिर देखा उसने कि जो रेडिएशन वहाँ से स्केटर्ड होके जा रहा है उसमें एनर्जी कम हो जा रहा है उसका, जबकि उसका रेडिएशन बढ़ेगा, सॉरी वेवलेंथ बढ़ेगा, एनर्जी कम हो जा रहा है। तो इसी इफेक्ट को उन्होंने क्या किया, एक फार्मूले के थ्रू में दिया, जिसको कॉम्पटन समीकरण भी बोलते हैं, विस्थापन इक्वेशन बोलते हैं। फिर उसके बाद हम लोगों ने तीन केस देखा, है ना। तो उसमें जो सेकंड वाला केस है जिसका वैल्यू है एच अपान एम सी, वही क्या है हमारा कॉम्पटन तरंग दैर्ध्य है बोला वो, कॉम्पटन वेवलेंथ है। और जो 180 डिग्री में क्या मिला, जस्ट उसके दो गुना मिला वैल्यू। तो ये पॉइंट आपको लिखना है अगर Compton Effect आता है, क्या है कैसा है। और आगे का हम इसमें, और ये मैं बता दूं कि कॉम्पटन जो प्रभाव है ये फोटॉन्स को, फोटॉन्स के बेस पे काम करता है, है ना। फोटॉन्स के हम लोगों ने देखा यहाँ पर एच अपान एम सी के फॉर्म में, तो फोटॉन को सिद्ध कर रहा है, मतलब ये उसके कण प्रकृति को, पार्टिकल नेचर को भी एक्सप्लेन करता है। इसके बाद अगले वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस को देखेंगे, जिसमें हम लोगों ने इसके जो पार्टिकल्स नेचर, किसी भी इलेक्ट्रॉन्स का या फिर उसके वेव नेचर, दोनों नेचर को हम कंबाइन करके पढ़ेंगे तो एक इक्वेशन आएगा जिसको डी ब्रॉगली इक्वेशन बोला जाता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में यहीं तक है हमारे पास, है ना। Compton Effect को आपको समझना था, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कर दें चैनल को, वीडियोस को लाइक कर दें और अपने दोस्तों यारों में शेयर कर दें, क्योंकि पढ़ना जरूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.